Hello friends, welcome back to my YouTube channel technical Narendra. Friend, आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि hero finance से आप पर्सनल लोन कैसे ले सकते हैं। पर्सनल लोन लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पर्सनल लोन जो hero finance देता है वो ऑनलाइन देता है या ऑफलाइन देता है, और जो hero finance personal loan देता है उसके ऊपर आपको क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट लगने वाला है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और कितने साल तक के लिए आपको जो है पर्सनल लोन देता है। तो दोस्तों, उसके लिए आपको सबसे पहले आना है hero finance की ऑफिशियल वेबसाइट पे। जैसे आप hero finance की ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करोगे तो ऊपर ही आपको इस तरह का जो पॉपअप है वो शो होगा, जिसमें आपको सेकंड नंबर पे दिखाई देगा सिंपली कैश। इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। आप उस सिंपली कैश पे क्लिक करोगे, जैसे आप क्लिक करोगे नेक्स्ट पेज आपके सामने इस तरह का ओपन होकर आ जाएगा। इसमें उन्होंने दिखा है कि जो ये सिंपली कैश है ये hero fincorp का ही एक ऐप है जो कि पर्सनल लोन प्रोवाइड करवाता है। और ये बताया कि इस जो ऐप है इसके फ़ायदे क्या क्या हैं। ये इंस्टेंट लोन देता है और आपको easy sign up and login process है, और आप जो इसमें मैक्सिमम है 1.25 लाख रुपए तक का है लोन ले सकते हो। और इसका जो प्रोसेस है होने के बाद जो आपका अमाउंट है इंस्टेंट अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपको कहीं भी फिजिकल डॉक्यूमेंट लेके जाने की ज़रूरत नहीं, सब कुछ जो प्रोसेस होगा वो सारा डिजिटली ही यानी कि ऑनलाइन होगा। उसके बाद जो आपका अमाउंट बनेगा उसकी जो है EMI आपके लिए कन्वर्ट कर दी जाती है। उसके बाद कि ये जो ऐप है कैसे काम करेगा, इसके लिए आपको इंस्टॉल है प्ले स्टोर से डाउनलोड करना पड़ेगा। उसके बाद उसके अंदर जो फॉर्म फिलअप यानी कि एप्लीकेशन कंप्लीट करना पड़ेगा। उसके बाद जो लोन अमाउंट है प्रोसेस होने के बाद आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। तो दोस्तों चलिए करते हैं इस ऐप को डाउनलोड। जैसे दोस्तों आप डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आप सीधे प्ले स्टोर पर रिडायरेक्ट हो जाओगे और उसके बाद आपके सामने दिखाई देगा simply cash instant personal loan app online, जो कि hero fincorp का ही एक लोन एप्लीकेशन है जो पर्सनल लोन प्रोवाइड कराता है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि जो ये लोन देता है ये 46 सिटीज़ में इंडिया के अंदर लोन देता है, जो कि hero fincorp का एक पर्सनल लोन प्रोवाइडर ऐप है। फिर इसके जो मोटे मोटे फीचर्स हैं वो आपको बता देता हूँ। आपको सबसे पहले इंस्टॉल करना है इस ऐप को, और उसके बाद आपको easy sign up login application process है, get fund directly in account, और आपको यहाँ पे 1.25 लाख रुपए तक का लोन मिल जाता है जो मैंने आपको पहले बताया है। और फिर आती है कि part of one of the most trusted business हो, यानी कि ये यहाँ पे कह रहे हैं कि जो ये ऐप है hero fincorp का जो ऐप है आपको लोन कैसे देगा। सबसे पहले आपको इंस्टॉल करना, उसके बाद एप्लीकेशन फिलअप करना है, और फिर बता कि install any time personal loan, यानी कि आपका जो पर्सनल लोन अगर वो अप्रूव हो जाता है इंस्टेंट आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। और जो पूरा का पूरा जो प्रोसेस है वो डिजिटली है और रियल टाइम अप्रूवल है, यानी कि जब अगर आपके डॉक्यूमेंट सही करेक्ट, आपका क्रेडिट स्कोर सही है तो आपको इंस्टेंट अप्रूवल मिल जाता है। अगर आप इनके टोल फ्री नंबर पर भी कॉल करोगे तो वहाँ भी आपको क्विक रिस्पॉन्स मिल जाएगा। फिलहाल जो ये लोन है सैलरीड पर्सन के लिए है। और उसके बाद जो आपकी KYC process है उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता, कुछ ही सेकंड में आपकी जो KYC process है वो कंप्लीट हो जाती है।
और फिर उन्होंने बताया कि इसको डॉक्यूमेंट लेने, इस लोन को लेने के लिए कोई फिजिकल डॉक्यूमेंट देने की ज़रूरत नहीं, सारे के सारे जो डॉक्यूमेंट्स वो ऑनलाइन ही आपको फिलअप करने हैं। इस जो ये लोन एप्लीकेशन है hero fincorp का, उसकी जो कुछ हाईलाइट्स की बात करते हैं तो दोस्तों जो ये एप्लीकेशन है 50,000 से लेके 1.25 लाख रुपए तक का जो है लोन प्रोवाइड करवाता है, जो कि इसमें लोन का जो टेन्योर रहेगा वो 6 मंथ से लेके 24 मंथ तक का रहेगा। और उसमें अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करें तो 20% पर ईयर यानी कि पर एनम आपको 20% इंटरेस्ट इसमें लगने वाला है। उसके बाद बात करते हैं कि दोस्तों कि इसमें जो प्रोसेसिंग फ़ीस है वो क्या लगेगी। इसकी जो प्रोसेसिंग फ़ीस है, जितना भी आपका लोन अमाउंट होगा उसकी 2.5% इसके अंदर लगेगी, प्लस GST और अलग टैक्सीज वो आपको पे करने पड़ेंगे। फिर उन्होंने कुछ नीचे एग्जाम्पल दिया हुआ है कि अगर आप यहाँ से 1 लाख का लोन लेते हो एक साल के लिए तो आपका जो प्रोसेसिंग फ़ीस होगी वही टैक्स इंक्लूड करके 2950 रुपये लगेगी। और इसमें जो आपका टोटल इंटरेस्ट जो लगेगा 11,168 रुपये लगेगा। और आपको एक साल के अंदर 11,000 और आपको एक साल के अंदर 1,11,168 रुपये जो है hero fincorp कंपनी को पे करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों इनके कस्टमर सपोर्ट की बात करें तो इन्होंने नीचे एक अपनी ईमेल आईडी प्रोवाइड करवा रखी है। अगर आपको कोई भी क्यूरीज है तो इस ईमेल आईडी पे आप मेल कर सकते हो, जिसमें आपको इंस्टेंट रिप्लाई मिल जाता है। तो दोस्तों ये तो होगा एप्लीकेशन के बारे में डिटेल कि आपको कैसे इसमें लोन मिलता है। ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पे OTP enter करने के बाद फिर आपको नीचे कंटिन्यू टू रजिस्टर पे क्लिक करना है। उसके बाद फिर आपको दिखाया congratulation you have successfully registered with Simply Cash. उसके बाद फिर आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। फिर सबसे पहले आपको यहाँ पे आपका जो एरिया है उसका पिन कोड आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद प्रोसीड पे क्लिक करना है। दोस्तों उसके बाद आपको एंटर डालोगे तो अगर आपके एरिया में पिन कोड अवेलेबल होगा जहाँ पे इनकी सर्विसेज चली हुई हैं तो आपको ये यहाँ पे आगे नेक्स्ट प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। मेरे यहाँ पे hero finance का जो पर्सनल लोन सर्विस है वो यहाँ पे प्रोवाइड नहीं करवा रहा है जो मेरा पिन कोड है। तो अगर आपके वहाँ प्रोवाइड करवा रहा है तो आप यहाँ पे पिन कोड डाल के चेक कर सकते हो। तो दोस्तों इससे आगे का प्रोसेस मैं आपको नहीं दिखा पाऊँगा। अगर आपके वहाँ पे hero finance की सर्विसेज है तो आप पिन कोड डाल के चेक कर सकते हो और नेक्स्ट जो प्रोसीजर कंप्लीट कर सकते हो। उसमें आप आसानी से बगैर hero finance की ब्रांच जाए ऑनलाइन ही पर्सनल लोन ले सकते हो 50,000 से लेके 1.25 लाख रुपए तक का। तो दोस्तों आपको पता चल गया कि hero finance जो पर्सनल लोन पहले नहीं देता, लेकिन ये पर्सनल लोन देने लग गया है, जो कि ऐप के माध्यम से दे रहा है। ये ऐप भी सिंपली कैश नाम से जो है वो hero fincorp का ही एक ऐप है, जिसमें hero Fincorp personal loan provide करवाता है। तो दोस्तों I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ताकि आपको इसी तरह लोन, फाइनेंस और बैंक से रिलेटेड अच्छी अच्छी वीडियो मिलते रहें। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।